जिस्चा बैदा का निर्मान कर आज हम अपना जीवन वैतित कर रहे हैं इस तरह के रहन सैन का ढ़ंग और जीने के तोर तरीके आज से हजारों साल पहले सिंधु घाटी सभ्वेता के लोगों द्वारा पहले ही किया जा चुका था सिंधु घाटी सभ्वेता का एक ऐसा सहर जिसे मुर्दो का टीला भी कहा जाता है क्योंकि करीब सो साल पहले की गई खुदाई में मिले कंकालों के अवसेसों की वज़ Says इसे हुआन जो दारों कहा जाने लगा Jिसका अर्थ होता है मुर्दो का टीला तक्शिन एस्या में बसे इस सहर को सबसे कुराना सहर माना जाता है हजारों साल पहले इस सहर को इतने व्यवस्थित ढंग से बनाया गया था कि जिसका अनुमान भी हम नहीं लगा सकते खुदाई के दोरान मिली बड़ी बड़ी इमारते मिट्टी वे धातु के बरतन मजबूत दिवारों वाले घर जलकुंड, मूर्तियां, पक्की इटें, तरासे हुए पत्थर और एक विशेश परकार की चित्रकारी अते और भी बहुत सी अजीब अजीब वस्तों से पता चलता है कि यहां एक वैवस्थित सहर का निर्मान बहुत पहले हो चुका था जैसे हम आज रहते हैं वैसे ही वे लोग भी घरों में रहते थे, खेती किया करते थे मिट्टी की नीचे दबे इस रहस्य को जानने के लिए यहां कई बार खुदाई का काम सुरू पिया गया और कुछ वजवों से बंद कर दिया गया यहां मिले अवस्थिसों से पता चलता है कि यह सहर 200 हैक्टेर छित्र में बसा हुआ है और अभी तक सिर्फ एक तिहाई भाग की खुदाई की गई है इस प्राचिन सब्वेता के लिए पाकिस्तान को एक नेशनल आइकन भी माना जाता है क्योंकि पाकिस्तान के सिंध में च्यालिस सो साल पहले इसका निर्मान हुआ था 1856 में एक अंग्रेज इंजिनियर ने रेल की पत्री बनाते समय इस प्राचिन सब्वेता को खोज निकाला था रेलवे ट्रैक बनाने के लिए ये इंजिनियर पत्थरों की चलास कर रहा था जिसे की वो गिट्टी बना सके यहां उसे बहुत मजबूत और पुरानी इट मिली जो बिलकुल आज की इट की तरह बनी हुई थी पास के इलाके के एक व्यक्ति ने बताया कि सब के घर इन्ही इटों से बने हैं जो उन्हें खुदाई में मिले हैं तब इंजिनियर समझ गया कि ये जंग है किसी प्राचिन सहर के इतिहार से जुड़ी है इसी इंजिनियर को सबसे पहले सिंतु नदी के पास बसी इस सबसे पुरानी सभीता के बारे में पता चला था इसलिए इसे सिंधू गाटी की सभीता कहा गया है इस प्राचिन सभ्वेता के समय एक और प्राचिन सभ्वेता भी थी जो इजिप्ट ग्रीस में थी यह बात प्रोतक्तो वेताओं के द्वारा कही गई हो सिंधुगाटी सभ्वेता 2600 से 3000 इसा पूरु तक रही थी इस प्राचिन सभ्वेता में कुछ अर्बन सेंटर थे जैसे मोहन जोदारो, हरप्पा, लोथल, काली बंगन, धोला वीरा, रखीगार थी मोहन जोदारो इन सब में सबसे अगरीम सहर था उस समय यह सबसे बड़ा वे वैवस्थित सहर माना जाता था इसलिए पुरातत्तव विताव ने इसकी सबसे पहले खोज शुरू की वैं इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी कठी की इसके बाद हरप्पा ऐसा सहर था जो वैवस्थित धंग से बसा हुआ था वै जिसको अगरीम धंग से बनाया गया था मोहंजोदारों को देख ऐसा लगता है कि ये सहर किसी सफल इंजिनियर ने बनाया होगा लेकिन इसे अर्बन कारीगर ने बनाया था 1911 पूरू में जब अचानक सिंदु गाटी सब बैटा का पतन हो गया तब मोहंजोदारों भी मिट गया इन सहरों में रहने वालों का तो पता नहीं लेकिन खुदाई में निकले आवसेसों को देख कर ऐसा लगता है कि इसका निर्मान पूरी प्लैनिंग के साथ किया गया था सहर के चारों और पक्की इट की मोटी दिवार बनी हुई है जो की रक्षा के लिए बनाई गई थी उस समय भी लोग पक्की इटों से बने घरों में रहते थे जो की तीन-तीन मंजिल के बने हुए थे कुछ घरों में बिल्कुल आज ही की तरह बनाए गए बातरूम भी मीते हैं इसमें पानी की निकासी के लिए नालिया भी थी दुनिया में पहली नाली का निर्मान यहीं से हुआ था पुरातत्तव वेताव के नुसार उस समय के लोग खेती भी किया करते थे उन्हें गेहुए चावल उगाना अच्छी तरह आता था वे लोग जानवर भी पाला करते थे खोज के दोराँ पता चला था कि यहां के लोग गनित का भी ग्यान रखते थे इन्हें जोडना, घटाना, मापना सब आता था जो इट उस समय अलग-अलग सहरों में उप्योग की गई थी वे सब एक ही वजन वे साइज की थी जैसे मानों इसे एक ही कंपनी के दोरा बनाया गया हो पुरातत्तव वेताओं के अनुसार, सिंदु गाटी सब्वेता के लोग गाने बजाने वे खेलने कुदने के भी शोकीन थे उन्होंने कुछ म्यूजिक इंस्ट्रुमेंट तथा खिलोने भी खोज निकाले थे वे लोग साफ सफाई पर बहुत अधिक ध्यान देते थे पुरातत्तों वेताओं को कंगी, साबुन वे दवाईयां भी मिली हैं उन्होंने कंकालों के दात का निलिक्षन भी किया था जिससे पता चला कि वे नकली दात भी इस्तेमाल किया करते थे मतलब प्राचिन सब्वेता में डॉक्टर भी हुआ करते थे खोजकरताओं ने बहुत सी धातों के गहने वा कोटन के कपड़े भी खोज निकाले थे ये गहने आज भी बहुत से संग्रालों में रखे हुए हैं इसके अलावा बहुत सी चित्रकारी, मूर्तियां, सिक्के, दिये, बरतन, होजार आदी भी मिले थे जिन्हें देश-विदेश के संग्रालों में रखा गया है भारतियों द्वारा मोहन जोदारों की खोज 1922 में राखलदास बैनर जी ने जोकी पुरातत्त्तों सरविक्षन के सदश्य थे उन्होंने पाकिस्तान में सिंदोनदी के पास खुदाई का काम किया था उन्हें बुद्ध का स्थूप सबसे पहले दिखाई दिया था जिसके बाद आशंका जताई गई कि यहां नीचे कुछ इतिहास दबा हुआ है इस खोज को आगे बढ़ाते हुए 1924 में कासिनाथ नारायन वे 1925 में जोन मार्सल ने खुदाई का काम करवाया 1965 तक इसे भारत के अलग-अलग लोगों की कमाड में करवाया गया लेकिन इसके बाद इस खोज को बंद कर दिया गया और कहा गया कि खुदाई की वज़े से प्रकृति को नुक्षान हो रहा है कहते हैं कि वे लोग सोने चांदी के कहने भी पहनते थे लेकिन उनका पता नहीं चला क्योंकि वे चोरी हो गए थे कहा जाता है कि प्राचिन सब बैता में पचास लाग के आसपास लोग रहते थे एक दिन अचानक भूचाला गया जिसकी वज़े से सब कुछ तहसनैस हो गया कहते कि इसी भूचाल के चलते मोहन जोदारों भी दब गया और भूकम के बाद वहां परवत बन गया कुछ खोजों के जरीए पता चलता है कि उस समय वहां रहने वाले लोगों के तुस्मन भी हुआ करते थे कुछ हमलावरों ने वहां हमला कर पुरे सहर को नश्ट कर दिया था अभी पुरातत्तो वाले और खोज में लगे हुए हैं और वे पता कर रहे हैं कि कैसे इस सहर का निर्मान हुआ वहां रहने वालों ने कैसे इतनी अग्रीम सब्वेता का निर्मान किया और कैसे इनका अंत हुआ इन सब सवालों के जवाब के लिए पुरातत्तो वेताओं की खोज आज भी जारी है खुदाई के दुरान कुछ लिपिक भी मिले हैं जिस चेशिद होता है कि इनको पढ़ना लिखना भी आता था दुर्भाग्यवस पुरातत्तो वेताओं को वेलिपि आज तक समझ नहीं आई है जिस दिन उनको वेलिपि समझ आ जाएगी उस दिन मोहंजोदारों के पहुत से रहसों का पता लगाया जा सकेगा उमीद है आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी आगे आने वाली वीडियो की अपडेट से सबसे पहले मिलती रहें तब तक खुश रहें खुश हाल रहें जै हिंद जै भारत